हेलो एवरीवन, मैं हूं RJ Navneet और पिछले 12 सालों में Radio में मैंने कई सारे इंटरव्यूज़ किए, लेकिन आज का इंटरव्यू बहुत ख़ास है क्योंकि एक ऐसे जादुई शख्सियत का इंटरव्यू करने जा रहा हूं जिनके बारे में अरसों से कई सारा पढ़ा है, उनको खूब सारा सुना है, लेकिन इनका तारुफ़ करने में या इनके इंट्रोडक्शन में बहुत सारे शब्द कहना मेरी बहुत शायद मुश्किल होगा मेरे लिए, because एक ऐसे व्यक्ति जो शब्द के जादूगर हैं उनके बारे में बहुत सारे शब्द पिरोना बहुत मुश्किल काम होगा मेरे लिए। इसलिए बहुत सारे शब्द नहीं कहूँगा, सीधे कहूँगा हम आज मुलाकात करने वाले हैं जावेद अख्तर साहब से, जिनका नाम ही कहता है निरंतर। तो पाँच डेकेड्स मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट हो गए हैं हिंदुस्तानी सिनेमा को आप सर्व कर रहे हैं, इतने खूबसूरत गाने लिख रहे हैं। एक चीज़ जो कही जाती है कि अगर आप हमेशा जवान बने रहना चाहते हैं, तीन सीक्रेट हैं उसके। पहला सीक्रेट कहता है कि आप ऑनेस्टी से जिए, दूसरा आराम से खाएं, और तीसरा अपनी एज को लेकर झूठ बोलें। <laughs> लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है, दिल से जवान रहने के लिए क्या करें, क्योंकि आज भी आप जो कलम से लिख रहे हैं वो 25-35 साल के लोग नहीं लिख पा रहे हैं, तो ये कंसिस्टेंसी कैसे मेंटेन करी हुई है जावेद साहब?
देखिए, ये सारे काम किसी पॉलिसी के तहत नहीं हो पाते हैं कि ऐसा करना चाहिए तो इससे होगा।
जी। हम्म।
ये एक एटीट्यूड की बात है।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग एक एज के बाद ये समझने लगते हैं कि हमको अब सब पता है, हमारे पास हर जवाब है, हम दुनिया को जानते हैं और हमारे बाद जो लोग पैदा हुए हैं उनमें उतनी अकल नहीं है जितनी हम में है, और ना वो इतना समझते हैं जितना हम समझते हैं।
हम्म।
और हमसे जो पहले पैदा हुए थे वो हमसे ज़्यादा अक्लमंद नहीं है, लेकिन जो हमारे बाद पैदा हुए हैं हम उनसे ज़्यादा अक्लमंद हैं।
हम्म।
जब हम ये समझना शुरू करते हैं और हमें ये ख्याल होता है कि हम सब कुछ जानते हैं, तो हमारी ग्रोथ ख़त्म हो जाती है और हम आउटडेटेड होना शुरू हो जाते हैं।
हम्म।
लेकिन जब तक हमें ये ह्यूमिलिटी रहे कि ये दुनिया जो है ये यंग लोगों की है और इस दुनिया को वो हमसे बेहतर समझते हैं, और कुछ बातें ये भी हैं जो हमारे पास हैं, इसलिए कि हमारी दुनिया की बातें हैं वो जो ये लोग नहीं जानते, और कुछ बातें हैं जो ये जानते हैं हम नहीं जानते।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये आदान प्रदान अगर विचार का है और आप में ये दरवाजे आपके दिमाग में खुले हुए हैं कि एक नौजवान आदमी आपकी उम्र का मुझे एक ऐसी बात बता सकता है जो मैं सोच भी नहीं सकता था, तब तक आप ठीक हैं, तब तक आप यंग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब तक आप यंग की इज्जत करते हैं, जब तक आप यंग के ख्यालों की इज्जत कर सकते हैं, जब तक आप ये समझते हैं कि वो आपके बराबर और कभी-कभी आपसे ज़्यादा भी समझदार हो सकता है, तब तक आप ठीक हैं।
हम्म। क्या बात। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
जिस दिन आपको ये लगा कि मेरे साथ बात पैदा होने वाला आदमी मेरे बराबर अकल रख ही नहीं सकता, उस दिन आप चले गए, ख़त्म हो गए।
हाँ, हाँ, हाँ। तो यही एक रीज़न है।
यही एक रीज़न है और ये ईमानदारी और सच्चाई से करना पड़ेगा आपको। ये ऐसे नहीं कि अच्छा एक काम करते हैं अब नौजवान लोगों से मिला करेंगे, ये ये दवा नहीं है।
हम्म। हाँ।
ये एक अंदर से सोच और आपका विश्वास और आपका संस्कार होना चाहिए।